Hello friends, welcome back to my channel your education guide. दोस्तों, अटल पेंशन योजना में अगर आप निवेश करते हैं तो नियम बदल चुके हैं और इसका फ़ायदा अब कुछ लोगों को नहीं दिया जाएगा। तो क्या है ये रूल जिनमें बदलाव हुआ है, आज की इस वीडियो में हम इसी बारे में बात करने वाले हैं। दोस्तों, अटल पेंशन योजना की बात करें तो मोदी सरकार ने इसे 1 जून 2015 को शुरू किया था और इस योजना को शॉर्ट फॉर्म में हम कहें तो एपीवाई, इसका उद्देश्य होता है असंगठित क्षेत्र के श्रमिकों को सामाजिक और आर्थिक सुरक्षा प्रदान करना। लेकिन अब अटल पेंशन योजना के कुछ नियमों में बदलाव कर दिया गया है। केंद्रीय वित्त मंत्रालय ने एक घोषणा करके ये बताया है कि इनकम टैक्स भरने वाले नागरिक अब अटल पेंशन योजना में निवेश करने के योग्य नहीं होंगे। 1 अक्टूबर 2022 से कोई भी नागरिक जो कि इनकम टैक्स भरता है या फिर भरता रहा है, वो अटल पेंशन योजना में निवेश करने का पात्र नहीं होगा। और इसकी जानकारी वित्तीय सेवा आयोग ने ट्वीट करके दिया है, जिसमें कहा है कि इनकम टैक्स पेयर एपीवाई में निवेश करने के पात्र नहीं होंगे। सामान्य सुविधाओं से वंचित वर्ग के लोगों के लिए पेंशन लाभों के बेहतर लक्ष्यीकरण के लिए एपीवाई के नियम में संशोधन किया गया है। अटल पेंशन योजना के लाभों के बारे में बात करें तो अटल पेंशन योजना के तहत लाभार्थियों को उनके किए गए इन्वेस्टमेंट के आधार पर 60 साल की आयु पूरी होने के बाद हर महीने एक हज़ार रुपये से लेकर पाँच हज़ार रुपये के बीच में न्यूनतम गारंटीड पेंशन दी जाती है। अभी तक इसका लाभ कोई भी उठा सकता था, पर अब 1 अक्टूबर 2022 से रूल बदलने की वजह से अटल पेंशन योजना में टैक्स पेयर अप्लाई नहीं कर पाएंगे। अगर उसने अगर उसने इस योजना में अपना इन्वेस्टमेंट कर रखा है तो अब उसके इस खाते को बंद कर दिया जाएगा। इस योजना को लेने के लिए 18 से 40 साल की आयु के बीच हर एक भारतीय नागरिक किसी भी बैंक या फिर डाकघर की ब्रांच में जाकर इस बचत खाता को खुलवा सकता था। तो फ्रेंड्स, ये थी नई अपडेट अटल पेंशन योजना स्कीम के बारे में। होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो इन्फॉर्मेशन अच्छा लगा है तो आप इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।